पब्लिक टीवी आपकी आवाब मुरदबाद की धर्ती 24 नवंबर को धन्य होने जा रही है क्योंकि इस दिन जगत कुरू शंक्राचारे स्वामी श्री निश्चलानंद सरस्वती जी मुरदबाद आ रहे हैं और रेलवे स्टेडियम में शाम चार बजे एक धर्म सभा को संबोधित करेंगे इसलिए अगर आप धन के प्रेमी हैं और जगत कुरू शंक्राचारे स्वामी श्री निश्चलानंद सरस्वती जी महराज का मार्वतरशन और आशिरवाद चाहते हैं तो 24 नवंबर को शाम चार बजे हर हाल में रेलवे स्टेडियम पहुंचें और अपना इस्थान ग्रहन करके जगत कुरू शंक्राचारे जी के प्रवचन को सुनें क्योंकि जगत कुरू शंक्राचारे स्वामी श्री निश्चलानंद सरस्वती जी महराज अब तक भारत के एक मात्र ऐसे संथ हैं जो सहिक्त राष्टरसंग और विश्व बैंक तक का मार्वतरशन कर चुके हैं 1966 में दिल्ली में देश के अनेक वरिष्ट संत और महत्मा और गोवभक्तों के साथ गोरक्षा अंदोलन में भाग लेने वाले जगत कुरू शंक्राचारे गोवर्धन मठ पूरी के 145 देशों में संक्राचारे के पद पर आसीन हैं स्वामी निश्चलानन सर्स्वती जी महराज यहां अध्यात्म धर्म और अखंड भारत पर दुनिया को नया संदेश देंगे यह जानकारी आयोजन समीती की कूर कमेंटी के सद्से और जाने माने निर्यातर और समाज से भी विनेल लोहिया और डॉक्टर ब्रजपाल लोच सेफित चाह्रे जीपरी के मुरादवाद की धर्ती पर आ रहे हैं. इसे हमारा मुरादवाद सहर को एक बहुत पावन और पूरा आशिरवाद मिलेगा. मुझे पूरी उम्मीद है कि यहां की पृज्या यहां की जनता उनका पूरा आशिरवाद लेगी और आशिरवाद से मुरादवाद सहर धन्य हो जाएगा ये कारिक्रम साड़े चार बजे रेलवे स्टेडियम के अंदर रखा गया है और ये कारिक्रम लगभग आठ बजे तक चलेगा मुख्या तिति इसके अंदर संक्राचारे ही रहेंगे हर तरीके से वही पूरा आ मुरादवाद से अपील ळात बहुते हैं से वह पूरी तरीके से वह जादे से जादे लोग आ और उनका आशिर्वाद नेैं क्योंकि पहली वार एक ऐसे व्यक्ति, एक ऐसी आत्मा, एक ऐसा जगद गुरू संक्राचार है मुरादबाद की धर्ती पे आ रहे हैं तो भारत वो मुरादबाद की धर्ती धन्य हो जाएगी और यहां के लोग को पूरा अश्रवाद पूरी पीट आदिस्वर जगत गुरू संक्राचार्य स्वागत समीती मुरादबाद दिनांग 24 नमबर दिन बुद्धवार को सुबह 6 बजे आदिगुरू संक्राचार्य जी का स्वागत रेल्वे स्टेशन पर करेगी वहां से उनका निवास राजन एंकलिव में है और साम 4 बजे एक वराठ ध्रमसभा का आयोजन रेल्वे स्टेडियम मुरावाद में होगा जिसमें पूरी संक्राचार्य जी धर्म, अध्यात और राष्ट पर अपने मत प्रिकट क करेंगे और मुरावाद की समझ जंता से अनरोध है कि इस अफसर का ज़्यादे से ज़्यादे लाब उठा कर धर्म लाब कमाएं दिना 25 नमबर को भी गुरुजी मुरावाद में ही रहेंगे और 26 नमबर को यहां से उनका प्रस्तान होगा जंसमा का उदेश सिर्फ धर्म अध्याद और राष्ट का उत्थान राष्ट का उत्थान अकंड भारत और सनातन धर्म का उत्थान है